नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। textile उद्योग का हब बनेगा Bihar, 4 October को यहां लगेगा रोजगार मेला। Bihar में न्यूनतम मजदूरी की नई दर कल से लागू। केंद्र से Bihar को योजना मद में मिली ग्यारह फीसदी राशि। भारत को दिए गए बयान पर पीसीबी ने लिया यू टर्न। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। textile उद्योग का हब बनेगा Bihar. बहुत जल्दी Bihar textile हब बनने वाला है। दरअसल अब Bihar की राजधानी पटना और भागलपुर के बाद गया में तेईस एकड़ जमीन चिन्हित कर भूमि स्थानांतरित का प्रस्ताव उद्योग विभाग को सौंपा गया है। इस बारे में उद्योग विभाग के आला अधिकारी के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया है कि यह तय किया गया है कि उक्त जमीन को वहां काम कर रही textile industries को ही दिया जाएगा। वहीं स्थानीय स्तर पर इस सेक्टर में काम कर रहे उद्यमी को अपनी इकाई के विस्तार के लिए जमीन तो दी ही जाएगी, साथ ही साथ उन्हें काम को बृहद स्वरूप देने के लिए आर्थिक मदद भी की जाएगी। वहीं अगर गया में textile के क्षेत्र में काम कर रही कंपनी अपने विस्तार यूनिट बियाडा द्वारा उपलब्ध कराई गई जमीन पर लगाती है तो उन्हें वह सभी लाभ मिलेंगे जो textile पॉलिसी के तहत नई यूनिट को दिए जाते हैं। चार October को यहां लगेगा रोजगार मेला। अगर आप बेरोजगार हैं और रोजगार की तलाश में हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि छपरा जिला नियोजन पदाधिकारी शोभा कुमारी के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया है कि चार October को सुबह साढ़े दस बजे से शाम चार बजे तक अवर प्रादेशिक नियोजनालय छपरा कार्यालय परिसर में रोजगार मेला का आयोजन किया जा रहा है। इस रोजगार मेला में दसवीं पास और ग्रेजुएट पास अभ्यर्थी भाग ले सकते हैं। हालांकि इस रोजगार कैंप में भाग लेने के इच्छुक अभ्यर्थी का जिला नियोजनालय कार्यालय में निबंधन होना आवश्यक है, जो कि अभ्यर्थी एनसीएस की पोर्टल www.ncs.gov.in पर जाकर अपना निबंधन करवा सकते हैं। इसके अलावा आप अवर प्रादेशिक नियोजनालय छपरा में भी अपना निबंधन करवाने के लिए संपर्क कर सकते हैं। Bihar में न्यूनतम मजदूरी की नई दर कल से लागू। श्रम संसाधन विभाग के विशेष सचिव आलोक कुमार के द्वारा अधिसूचना जारी कर यह जानकारी दी गई है कि अब Bihar में न्यूनतम मजदूरी दर में दो प्रतिशत की वृद्धि हुई है, जो कि राज्य में ग्यारह October से लागू हो जाएगा। बता दें कि अब इससे राज्य के लगभग तीन करोड़ मजदूरों को लाभ मिलने वाला है। अब उनके रोजाना आय में सात से ग्यारह रुपए की वृद्धि होगी। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि Bihar में न्यूनतम मजदूरी दर दो बार बढ़ाई जाती है, जिसमें से पहली बार एक अप्रैल को तो वहीं दूसरी बार एक October को बढ़ाई जाती है। मालूम हो कि वर्तमान में जारी किए गए अधिसूचना के अनुसार राज्य में अकुशल श्रेणी के मजदूरों को तीन सौ अट्ठासी रुपए मिलते हैं, जिसमें सात रुपए की वृद्धि होने के बाद उन्हें रोजाना तीन सौ पंचानवे रुपए मिलेंगे। वहीं अर्धकुशल मजदूरों को अब चार सौ तीन रुपए के बदले वृद्धि करते हुए चार सौ ग्यारह रुपए मिलेंगे और कुशल श्रमिकों को छह सौ रुपए रोजाना के बदले अब छह सौ ग्यारह रुपए मिलेंगे, जबकि पर्यवेक्षीय या लिपिकीय कार्य करने वालों को ग्यारह हजार एक सौ सात के बदले ग्यारह हजार तीन सौ सत्रह रुपए मिलेंगे।
Moinul Haq stadium से PU तक इस दिन तक तैयार होगा एक दशमलव पाँच kilometre tunnel. Moinul Haq stadium से पटना विवि के बीच अंडरग्राउंड मेट्रो के काम में अब तेजी आ गई है। बता दें कि अब तक एक लाइन का टनल 350 मीटर तो वहीं दूसरी लाइन का टनल 250 मीटर बना है, जबकि Moinul Haq Stadium से पटना विवि की दूरी एक दशमलव पाँच किलोमीटर है, जिसे मार्च 2024 तक पूरा कर लिया जाएगा। वहीं इसके बाद पटना विवि से पीएमसीएच गांधी मैदान की ओर Moinul Haq Stadium से राजेंद्र नगर स्टेशन की ओर अंडरग्राउंड मेट्रो का निर्माण कार्य शुरू होगा। वहीं फिलहाल underground metro station PMCH Gandhi Maidan में निर्माण कार्य शुरू करने से पहले डाइवर्जन को दुरुस्त किया जा रहा है। इसी तरह एनएच तीस पर भी ट्रैफिक डाइवर्जन किया गया है। राजेंद्र नगर मेट्रो स्टेशन का काम शुरू करने से पहले कंकड़बाग मेन रोड पर ट्रैफिक डाइवर्जन राजेंद्र नगर स्टेशन के क्षेत्र के अंदर सड़क बनाकर किया गया है। Bihar में Dengue के कुल मामले 6000 के पार। Bihar में Dengue के मामलों में लगातार बढ़ोतरी होती जा रही है। बता दें कि राज्य में बीते 24 घंटे में Dengue के तीन सौ छियानवे नए मरीज मिले हैं, जो अब तक एक दिन में सर्वाधिक हैं, जिसमें से अकेले Bihar की राजधानी पटना के एक सौ चौहत्तर मरीज है। मालूम हो कि इस साल अब तक राज्य में Dengue के कुल मामलों की संख्या 6005 हो चुकी है, जिसमें से अकेले सितंबर महीने में केवल प्रदेश में 5730 मामले सामने आए हैं। वहीं राजधानी पटना में इस साल तक अब तक Dengue के कुल मरीजों की संख्या एक हजार सात सौ छियालीस है। बता दें कि पटना के अलावा जिन जिलों से Dengue के मामले सामने आ रहे हैं उसमें भागलपुर, सारण, मुजफ्फरपुर, पश्चिमी चंपारण, पूर्वी चंपारण, मुंगेर, वैशाली जिला शामिल है। Bihar में अंचलाधिकारियों के काम की समीक्षा की रिपोर्ट जारी। हर माह Bihar के अंचलाधिकारी के द्वारा किए गए कार्यों की समीक्षा की जाती है और उससे जुड़ा रैंकिंग हर महीने जारी किया जाता है। बता दें कि अगस्त महीने में पांच सबसे खराब परफॉर्मेंस करने वाले अंचलाधिकारी में सबसे पहले नंबर पर पटना जिले के दुल्हिन बाजार अंचलाधिकारी, दूसरे नंबर पर मुंगेर के जमालपुर के अंचलाधिकारी, तीसरे नंबर पर पटना के बिहटा के अंचलाधिकारी, चौथे नंबर पर लखीसराय के पिपरिया के अंचलाधिकारी और पांचवें नंबर पर पटना के विक्रम अंचल के अंचलाधिकारी शामिल है। वहीं पांच सबसे अच्छा प्रदर्शन करने वाले अंचलाधिकारी में पहले नंबर पर बांका जिले के अमरपुर के अंचल अधिकारी, दूसरे नंबर पर बांका जिले के ही शंभूगंज के अंचलाधिकारी, तीसरे नंबर पर रोहतास के दावत के अंचलाधिकारी, चौथे नंबर पर बांका के राजौन के अंचलाधिकारी और पांचवें नंबर पर बांका जिले के ही फूली डूमर अंचल के अंचलाधिकारी शामिल हैं। Punjab में किसान आंदोलन से Bihar की ट्रेनें कैंसिल। Pumre के CPRO Virendra Kumar के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार Punjab में किसानों की आंदोलन की वजह से उत्तर Bihar से Amritsar जाने वाली कई ट्रेनें कैंसिल कर दी गई हैं, जिसमें 30 सितंबर को दरभंगा से Amritsar के लिए चलने वाली Jannayak Express को कैंसिल कर दिया गया है। तो वहीं 1 October को जयनगर से Amritsar के लिए चलने वाली स्पेशल ट्रेन का परिचालन बंद रहेगा। वहीं कई ट्रेन ऐसे भी हैं जिनका परिचालन अवधि में वृद्धि कर दिया गया है, जिसमें गाड़ी संख्या शून्य पाँच छह सात एक और शून्य पाँच छह सात दो गुवाहाटी रांची गुवाहाटी स्पेशल ट्रेन के परिचालन अवधि में विस्तार करते हुए उसके नौ फेरों में वृद्धि कर दी गई है। वापसी में गाड़ी संख्या शून्य पाँच छह सात दो रांची गुवाहाटी स्पेशल अब रांची से एक अक्टूबर 2023 से 26 नवंबर 2023 तक सप्ताह के प्रत्येक रविवार को परिचालित की जाएगी। इससे जुड़ी अधिक जानकारी के लिए यात्रीगण H T T P S colon slash slash inquiry dot Indian rail dot G O V dot in या एन टी ई एस ऐप का इस्तेमाल कर सकते हैं। इंडो नेपाल सीमा पर नेपाली शराब जब्त। Bihar में शराबबंदी है, इससे तो हम सभी वाकिफ है, लेकिन इसके बावजूद भी हमें इनसे जुड़े मामले सुनने को मिलते रहते हैं। बता दें कि ताजा मामला भारत नेपाल सीमांकन स्तंभ संख्या दो सौ पंचानवे बटा छह का है, जहां Bihar के मधुबनी जिले के जयनगर अनुमंडल मुख्यालय स्थित अड़तालीसवीं वाहिनी सशस्त्र सीमा बल जयनगर के भारत नेपाल सीमा चौकी मधवापुर के सीमा बल के जवानों के द्वारा नेपाल से भारत में लाए जा रहे नेपाली शराब की 90 बोतलों को पकड़ा गया है और साथ ही एक तस्कर की भी गिरफ्तारी की गई है, जिसकी पहचान बत्तीस वर्षीय धीरज कुमार के रूप में की गई है। इसके अलावा पुलिस के द्वारा तस्कर के पास से एक बाइक भी जब्त किया गया है। वहीं तस्कर को गिरफ्तार करने के बाद एसएसबी के जवानों ने उसे स्थानीय पुलिस के हवाले कर दिया और पुलिस आगे की कार्रवाई में जुट गई है। केंद्र से Bihar को योजना मद में मिली ग्यारह फीसदी राशि। केंद्र की ओर से Bihar को बीते छह महीने में योजना मद में केवल ग्यारह फीसदी राशि ही उपलब्ध करवाई गई है, जबकि वर्तमान वित्तीय वर्ष दो हज़ार तेईस चौबीस में Bihar को केंद्र से करीब चौवालीस हजार करोड़ रुपए मिलना है, जिसमें से Bihar को अब तक केवल पाँच हजार करोड़ रुपए ही मिले हैं। बता दें कि समय पर केंद्र से राज्य को राशि न मिलने पर कई केंद्रीय प्रायोजित योजनाओं को जमीन पर उतारने में बाधा उत्पन्न हो रही है। मालूम हो कि केंद्र की ओर से Bihar को योजना मद की राशि चौदह किस्त में उपलब्ध करवाई जाती है। ऐसे में वर्तमान वित्तीय वर्ष में केंद्र से Bihar को एक लाख करोड़ रुपए मिलना है। वहीं अब राज्य सरकार की ओर से सभी विभागों से केंद्र की योजना मद में मिलने वाली राशि की अद्यतन जानकारी भी मांगी गई है। आज आधी रात से राजधानी में नहीं चलेगी डीजल चालित सिटी बस। परिवहन विभाग के द्वारा जारी किए गए अधिसूचना के अनुसार आज यानी कि 30 सितंबर की आधी रात से Bihar की राजधानी पटना के पटना नगर निगम के साथ साथ दानापुर, खगौल और फुलवारी शरीफ में डीजल चालित सिटी बसें नहीं चलेंगी। वहीं इस बारे में डीटीओ श्री प्रकाश के द्वारा बताया गया है कि विभाग की ओर से समय सीमा को बढ़ाने को लेकर कोई नई जानकारी नहीं दी गई है। मालूम हो कि राजधानी के कई इलाकों में वायु प्रदूषण के मामलों में तेजी से बढ़ोतरी को होते देख परिवहन विभाग की तरफ से ये फैसला लिया गया था। बता दें कि विभाग की ओर से डीजल सिटी बसों की जगह सीएनजी को बढ़ावा देने की योजना बनाई गई है। मनोज झा और आनंद मोहन के विवाद पर Tejashwi yadav का रिएक्शन। Bihar के सियासी गलियारों में मनोज झा के द्वारा संसद में ठाकुर को लेकर की गई टिप्पणी से बवाल मचा हुआ है। वहीं इसी बयान को लेकर पूर्व सांसद एवं बाहुबली नेता आनंद मोहन के द्वारा भी मनोज झा के खिलाफ बयान दिया गया है, जिससे कि उनके बीच विवाद पैदा हो गई। अब इसी को लेकर जब दिल्ली में मीडिया कर्मियों के द्वारा Bihar के उप मुख्यमंत्री Tejashwi yadav से सवाल किया गया तो उन्होंने कहा कि पटना जाने दीजिए, फिर सबसे बात करेंगे, यानी कि उन्होंने किसी का भी पक्ष नहीं लिया है। हालांकि उनके पिता और राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव के द्वारा मनोज झा का पक्ष ले लिया गया है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि उप मुख्यमंत्री Tejashwi yadav बीते कुछ दिनों से Bihar की राजधानी पटना में नहीं है।
मुकेश सहनी ने चुनाव में अलायंस को लेकर दिए संकेत। बीते दिन विकासशील इंसान पार्टी सुप्रीमो मुकेश सहनी के द्वारा नवादा जिले के मेसकौर प्रखंड स्थित सीतामढ़ी के मैदान में अपने आरक्षण संकल्प यात्रा के दौरान लोगों को संबोधित करते हुए कहा गया कि निषाद केवल पसीना बहाने के लिए नहीं है, यह समाज अब अपने बच्चों, परिवार, समाज के भविष्य के लिए जागरूक हो गया है। उन्होंने कहा कि हमारे समाज का वोट उसी गठबंधन को पड़ेगा जो हमारी जाति एवं उपजाति को आरक्षण देगा। आरक्षण मिलने के बाद ही हम गठबंधन करेंगे। उन्होंने कहा कि अगर मौजूदा सरकार आरक्षण देती है तो उनके साथ गठबंधन करेंगे, अन्यथा महागठबंधन की ओर जाएंगे। आज दिल्ली और पश्चिम बंगाल आदि राज्यों में निषाद को आरक्षण मिल रहा है, लेकिन Bihar, झारखंड, उत्तर प्रदेश में आरक्षण नहीं मिल रहा। पार्टी अब आरक्षण नहीं तो गठबंधन नहीं नीति पर चलेगी। प्रशांत किशोर का मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पर हमला। जनसुराज पदयात्रा के सूत्रधार प्रशांत किशोर ने आनंद मोहन पर अपनी प्रतिक्रिया देते हुए कहा कि एक बात यह स्पष्ट हो रही है कि नीतीश कुमार जाति की राजनीति करते हैं। नीतीश कुमार जो दलितों और पिछड़ों की राजनीति करने का दावा करते हैं वो उस समाज के सामने बिल्कुल नंगे हो गए हैं। जब आपको वोट का लाभ दिखता है तब आप गरीब, पिछड़ा और दलित सबको भूल जाते हैं। ये जो दलितों की राजनीति है वो सिर्फ अपने लाभ तक है और ये अपने परिवार और वोट तक ही सीमित रह जाती है। बात व्यक्ति विशेष आनंद मोहन की नहीं है। Bihar की जनता देखेगी कि आगे ये और बढ़ेगा और भी लोग इस तरीकों के चीजों को डिमांड करेंगे। उन्होंने कहा कि नीतीश कुमार ने राजनेता और प्रशासक के तौर पर संपूर्ण रूप से सरेंडर कर दिया है। नीतीश कुमार की स्थिति हो गई है कि मैं मुख्यमंत्री बना रहूं, बाकी Bihar में जिसको जो करना है वो कर सकता है। नीतीश कुमार की ये स्थिति आनंद मोहन की रिहाई से नहीं हुई है। उससे पहले जब महागठबंधन की सरकार बनी थी उस समय से नीतीश कुमार इस तरह के फैसले ले रहे हैं। भारत को दिए गए बयान पर पीसीबी ने लिया यू टर्न। पाकिस्तान टीम के भारत पहुंचने के बाद पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के अध्यक्ष जका अशरफ के एक बयान को लेकर दोनों देशों के क्रिकेट फैंस के बीच सोशल मीडिया पर जमकर हंगामा हो गया है। ऐसे में पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की ओर से एक न्यूज एजेंसी से बात करते हुए अपनी सफाई पेश की गई। उन्होंने कहा कि यह प्यार हैदराबाद हवाई अड्डे पर आयोजित स्वागत समारोह से स्पष्ट हुआ। जका अशरफ ने इस तरह से स्वागत समारोह का आयोजन करने के लिए खुद व्यक्तिगत रूप से भारतीयों को बधाई दी। उन्होंने उल्लेख किया कि जब भी भारत और पाकिस्तान क्रिकेट के मैदान पर कदम रखते हैं तो वे दुश्मन के रूप में नहीं बल्कि पारंपरिक प्रतिद्वंदी के रूप में उभरते हैं। जानिए आज Bihar में क्या है पेट्रोल डीजल का रेट। Bihar में आज यानी शनिवार को पेट्रोल डीजल के रेट जारी किए गए। इसके बाद राजधानी पटना में आज पेट्रोल एक सौ सात दशमलव आठ शून्य रुपए प्रति लीटर और डीजल चौरानवे दशमलव पाँच छह रुपए प्रति लीटर में मिल रहा है। मुजफ्फरपुर में पेट्रोल एक सौ सात दशमलव नौ आठ रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव सात शून्य रुपए प्रति लीटर मिल रहा है। वहीं पूर्णिया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव पाँच सात रुपए और डीजल पंचानवे दशमलव दो छह रुपए प्रति लीटर है। भागलपुर में पेट्रोल की कीमत एक सौ सात दशमलव नौ आठ रुपए और डीजल कीमत चौरानवे दशमलव सात एक रुपए प्रति लीटर निर्धारित की गई है। इसके साथ ही गया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव तीन एक रुपए और डीजल कीमत पंचानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर है। बता दें कि Bihar में पेट्रोल का रेट सबसे ज्यादा किशनगंज में है, जहां पेट्रोल एक सौ नौ दशमलव छह शून्य रुपए प्रति लीटर और डीजल छियानवे दशमलव दो तीन रुपए प्रति लीटर की दर से मिल रहा है।
बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है रंजीत मिश्रा, गोनर शर्मा, उमेश ऋषिदेव, राजकिशोर महतो, अनवर करीम खान, मोहम्मद फहीम, रंगीला भान प्रकाश, मोहम्मद सकीर हुसैन, भान प्रकाश मौर्य, धनंजय कुमार, गोलू यादव तिलकई, अमित यादव, अमरजीत यादव, अर्जुन राम। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, मनोज झा और आनंद मोहन के ठाकुर विवाद पर आप क्या कहना चाहेंगे? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हो चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हो तो पेज को फॉलो करना न भूलें। धन्यवाद।